Hello everyone, this is nilofer neha khan and welcome to our YouTube channel shikshaalaya. तो आज हम बात करेंगे Delhi बेस्ड Air force school के तीन स्कूल्स के लिए recruitment निकली है। टीचिंग और नॉन टीचिंग दोनों ही लेवल की आपको vacancy देखने को मिलेगी। टीचिंग में अगर बात करें टीजीटी लेवल पे जो आपकी जो सैलरी आपको मिलेगी वो forty four thousand nine hundred per month मिलेगी, ठीक है, फिक्स सैलरी। और पीआरटी में भी आपको लगभग लगभग थोड़ी सी कम मिल जाती है, लेकिन ऑलमोस्ट थर्टी प्लस थाउजेंड मिलती है, ठीक है। बात करें किन किन सब्जेक्ट की vacancy आई है, और जैसे कि मैंने आपको बताया ये तीन स्कूल Air force के जो तीन स्कूल्स हैं ना, उन तीनों स्कूल्स की तरफ से आई है। और बात करें आपका जो इंटरव्यू बेस्ड आपका सिलेक्शन रहेगा, जो भी इंटरव्यू आपका जैसे भी जाएगा उसके बिहाफ पे आपको सिलेक्ट किया जाएगा। बात करें आपके सब्जेक्ट की, तो सब्जेक्ट में अगर बात करें तो टीजीटी मैथमेटिक्स की vacancy है, ठीक है। और इसमें जैसे कि आपको पता है टीजीटी आपकी क्वालिफिकेशन की, तो देखिए अगर हम बात करते हैं टीजीटी में, तो टीजीटी में क्वालिफिकेशन आपकी चाहिए होती है कंसर्न सब्जेक्ट में आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए, प्लस आपके पास बीएड होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने पूरा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी दे रखा है, maths with any two out of physics, chemistry, electronics, computer science और स्टैटिक्स। इनमें से अगर आपके पास कुछ भी रहा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपके पास बीएड होनी चाहिए, ठीक है, रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, प्लस आपका सीटेट पेपर टू क्वालिफाइड होना चाहिए। डिज़ायरेबल में एज यूजुअल आपके पास कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए, प्लस अगर आप इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही आपको पढ़ाना आना चाहिए। इसके बाद जो आपकी vacancy है टीजीटी इंग्लिश की, ठीक है, इसकी जो, इसमें भी आपको forty four thousand nine hundred salary मिलेगी पर मंथ। और बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो फिफ्टी परसेंटेज के साथ आपके पास कंसर्न सब्जेक्ट में डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, और सीटेट पेपर टू और आपका बीएड होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद टीजीटी हिंदी की है, और इसमें भी आपके पास कंसर्न सब्जेक्ट में डिग्री, मास्टर डिग्री या फिर ग्रेजुएशन दोनों में से कोई भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बीएड होनी चाहिए, प्लस आपका सीटेट पेपर टू, ठीक है, डिज़ायरेबल सबका सेम रहता है। टीजीटी कंप्यूटर साइंस की बात करें तो इसमें भी आपकी जो vacancy है, ठीक है, आपकी पीआरटी जनरल, ठीक है, इनकी वैकेंसीज के बारे में। तो पीआरटी की बात करें तो पीआरटी में आपके पास ट्वेल्थ होनी चाहिए फिफ्टी परसेंटेज के साथ, प्लस आपके पास टू इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए इन एलिमेंट्री एजुकेशन, ठीक है, या फिर आपके पास ट्वेल्थ होनी चाहिए प्लस आपके पास जो फोर इयर्स का बीएलएड होता है, ठीक है, बैचलर्स ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। सीटेट और या फिर आपके पास स्टेट एस्टेट भी है, यानी कि स्टेट टेट भी है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है।
और आपके पास प्रोफेशंसी मतलब आपको पढ़ाना आना चाहिए हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में। बात करें टीजीटी की सैलरी की तो टीजीटी में जो आपकी सैलरी मिलेगी वो पैंतीस हज़ार चार सौ मिलेगी, ठीक है। तो अच्छी खासी सैलरी है। प्लस यहाँ ये दिल्ली में vacancy निकली है तो ऑब्वियस सी बात है अगर आप अप्लाई करना चाहते हो और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी मैच करता है तो ज़रूर अप्लाई करना। इसके बाद आपकी कंप्यूटर प्रोग्राम कम ऑपरेटर की vacancy है और फिर पीआरटी फिजिकल एजुकेशन की vacancy है। इसमें आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से with diploma in physical training from, ठीक है, ये होनी चाहिए, या फिर आपके पास बीपी एड होनी चाहिए, ठीक है, रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। फिर इसके बाद ये नॉन टीचिंग स्टाफ की वैकेंसीज हैं, ठीक है, नर्सिंग असिस्टेंट। अब मैं आप लोगों को ये बता देती हूँ कि आपको जो vacancy, हाँ, एज लिमिट की अगर बात करें तो टीजीटी ऑल पोस्ट के लिए 55 इयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हैं, पीआरटी के लिए 55 इयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर वेन्यू बता देती हूँ आपको जाना कहाँ है, ठीक है, और आपके जो इंटरव्यू हैं वो कब कब होने हैं। तो देखिए TGT mathematics, TGT English, TGT Hindi, इनका जो इंटरव्यू होना है वो आपका 25 अप्रैल होना है, ठीक है, 25 अप्रैल, ठीक है, साढ़े नौ बजे। पीआरटी का जो होना है वो आपका 25 अप्रैल ग्यारह बजे होना है, ठीक है। TGT computer science, computer program cum operator, इनका 26 अप्रैल को होना है। पीआरटी फिजिकल एजुकेशन का जो आपका रहेगा वो भी 26 अप्रैल को, ये भी साढ़े नौ बजे होगा, ठीक है। और नॉन टीचिंग की बात करें तो नॉन टीचिंग स्टाफ का जो इंटरव्यू है वो 26 अप्रैल को 11 बजे होगा, ठीक है। बात करें आपके वेन्यू की, air force golden jubilee institute, Subroto park, new Delhi, ये आपका एड्रेस रहेगा। बात करें आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं तो यहाँ सारी लिस्ट दे रखी है। देखिए मेन मेन मैं बता देती हूँ, जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हो तो एक आपके पास ओरिजिनल प्लस आप फोटोकॉपी ज़रूर लेके जाइएगा, ठीक है, सेट बनाकर, ताकि आपके लिए इजी रहे। और कोशिश करा करें कहीं ऐसी जगह अगर अप्लाई करते हैं तो जो कलर्ड फ़ोटोकॉपी होती है ना उसे कैरी करना, ठीक है, क्योंकि ओरिजिनल अगर कहीं गुम जाता है, ठीक है, तो उसके लिए काफ़ी दिक्कत हो जाती है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। बाकी सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दिया, आपका जो एज बता दी। बाकी कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। ये notification और इनके ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दोनों ही मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगी, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो गए तो वहाँ से आप लोग जाकर जो notification है खुद डाउनलोड करके देख सकते हैं। बाकी कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। Thank you for watching.